नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel SB medicine में। आज हम बात करेंगे budamate 400 transcaps के बारे में। इसके क्या क्या यूजेस हैं, बेनिफिट्स हैं, प्रिकॉशन से आपको क्या क्या साइड इफेक्ट हो सकते हैं, जानकारी के लिए इस video को पूरा जरूर देखें। और अगर आपने अभी तक इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि आपको हर video की नोटिफिकेशन मिलते रहे। budamate 400 transcaps Lupin company का बेस्ट क्वालिटी प्रोडक्ट है, जिसकी प्राइस होती है दो सौ सोलह रुपये अड़सठ पैसे पर पैक। ये तीस कैप्सूल के पैक में आती है, जिसका कंटेंट्स होता है बुडेसोनिड चार सौ एम सी जी और फॉर्मेट्रोल फ्यूमेरेट होता है इसमें छः एम सी जी। इसका यूज़ आप डॉक्टर की सलाह से करें तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। ये transcaps आपको डॉक्टर के प्रिस्क्राइब पे सभी मेडिकल स्टोर पे मिल जाएगा। budamate 400 transcaps दो दवाओं की एक कॉम्बिनेशन medicine है, जिसमें होने वाला फॉर्मेट्रोल एक लंबे समय तक असर करने वाला ब्रोंकोडायलेटर है, जो आपकी श्वास नली की मांसपेशियों को रिलैक्स कर उन्हें चौड़ा करता है। और बुडेसोनिड एक स्टेरॉइड है जो एयरवेज में सूजन पैदा करने वाले कुछ केमिकल मैसेंजर को रिलीज होने से रोकता है और आपको सांस लेने में आसानी पैदा करता है। इस transcaps का यूज अस्थमा या फिर आप इसे दमा कह सकते हो और सीओपीडी यानी क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिसीज के उपचार में किया जाता है। अगर आपको धूल, मिट्टी या पालतू जानवरों से एलर्जी है या किसी भी चीज़ से एलर्जी है और उनके संपर्क में आते ही आपको सांस चढ़ने लग जाना, सांस लेने में कठिनाई होने लग जाती है, तब ये काफ़ी असरदार दवा है। इनके साथ ही अगर आपको घरघराहट होती है, ब्रोंकाइटिस के कारण कोई भी किसी भी तरह की समस्या है, आपको एलर्जिक डिसऑर्डर है और रनिंग या एक्सरसाइज के बाद आपको बहुत ही ज़्यादा सांस चढ़ने लग जाते हैं, खांसी चलने लग जाती है, तब आपको तुरंत फायदा जाती है ये दवा। और ज़्यादातर बूढ़े लोगों में सांस चढ़ने की समस्या देखी गई है, तो उन लोगों को इस समय थोड़ा ध्यान रखना चाहिए कि उनको बीड़ी, सिगरेट या किसी भी तरह की स्मोकिंग से दूर रहना चाहिए, क्योंकि इनसे आपकी खांसी बढ़ेगी और आपकी सांस संबंधी समस्या भी बढ़ेगी। जान लेते हैं इसके सावधानियों के बारे में। तो अगर आपको लीवर डिसीज है, किडनी डिसीज है या फिर आप प्रेग्नेंट लेडी हैं, तब ऐसे में इसका यूज़ करने से पहले आप एक बार डॉक्टर से सलाह जरूर लें, उसके बाद ही आप इसका यूज़ करें। अब बात करते हैं इसका डोज के बारे में। तो नॉर्मली इसे एक एक transcaps आपको सुबह शाम इनहेल करना रहता है, पर अलग अलग मरीज और उनकी कंडीशंस पर डिपेंड करता है कि इसका वास्तविक डोज क्या होगा। तो जितना और जैसे कि आपके डॉक्टर ने बताएं वैसे आप इसका यूज़ करें। साइड इफेक्ट की अगर अपन बात करें तो इसके जो कॉमन साइड इफेक्ट आपको नजर आ सकते हैं वो है आवाज़ में कर्कशता या भारीपन आना, आपके गले में खराश आना और उल्टी जी घबराने की प्रॉब्लम्स आपको नजर आ सकती हैं। वैसे साइड इफेक्ट कुछ समय के लिए होते हैं, कुछ समय बाद अपने आप ठीक हो जाते हैं। अगर आपको इनके अलावा कोई भी साइड इफेक्ट नजर आते हैं तब ऐसे में आप इसका यूज़ बंद कर दें और तुरंत आप डॉक्टर से कंसल्ट करें। तो फ्रेंड्स, उम्मीद है आपको video जरूर पसंद आया होगा। अगर video अच्छा लगा है तो इसे Like करें, Comment करें, Share करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.